रामगढ़ गांव में सरकार की योजनाओं की पोल खुल गई है। सरकार की योजनाएं केवल डॉक्यूमेंट तक ही सीमित रह गई, धरातल पर सच्चाई कुछ और ही निकली। गांव में एक व्यक्ति की सुविधाओं के अभाव में मौत हो गई, साथ ही उसके लिए अंतिम संस्कार के लिए शमशान घाट पर कोई व्यवस्था नहीं हो पाई। गौरतलब है कि वर्ष 2016-17 में कैलाशीबाई सरपंच के द्वारा विकास कार्य नहीं किया गया। 70 लाख के शमशान और सड़क कार्यों का कागजों में ही निर्माण हो गया। ग्रामीणों द्वारा कलेक्टर को ज्ञापन सौंपे जाने के बाद भी कोई कार्रवाई नहीं की गई, जिसके बाद अब ग्रामीणों में रोष देखा जा रहा है।
और शमशान आने जाने की आरसीसी रोड चाहिए और न पे यहाँ पे शमशान लाश जलाने के लिए न छपरा है न आरसीसी बनी हुई है। और आज हमारे अंकल की डेथ हुई, यहाँ पे आने जाने में बहुत ही समस्या हो गई।
कहते हैं अंत भला तो सब भला, लेकिन क्या मनुष्य के अंतिम संस्कार का जो रास्ता जाने वाला हो, अगर वो डगर ही हिचकोले भरी हो, तो इस पर आप क्या कहेंगे? जी हाँ, कुछ ऐसा ही मामला पंचायत असावता के ग्राम रामगढ़ का सामने आया है। जैसा कि रामगढ़ के अंदर देखा जा सकता है कि जो लोग अर्थी को ले जा रहे हैं शमशान तक, लेकिन वो जो रास्ता है वो पूरे तरीके से क्षतिग्रस्त हो रहा है। आखिर ऐसे में सवाल ये उठता है कि सरकार की जो इतनी योजनाएं पारित होती है, क्या वो कागजों में ही दबी रह जाती है? वो धरातल पर स्थिति आखिर क्यों दिखाई नहीं देती? लोगों का आरोप यह भी है कि शमशान घाट के अंदर संस्कार, अंतिम संस्कार करने के लिए पुख्ता इंतजाम तक नहीं है, यहाँ तक कि ऊपर छपरा तक नहीं है। खुले बारिश में भी उन लोगों को वहीं पर अंतिम संस्कार करना पड़ता है, जिससे कि बारिश की बूंदें आए, चाहे कितनी भी समस्याएं आएँ।